हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 30 अगस्त 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप वीडियो का हर एक फैक्ट काफ़ी ध्यान से सुनें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, नेशनल स्पोर्ट्स डे यानी राष्ट्रीय खेल दिवस किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो नेशनल स्पोर्ट डे प्रत्येक वर्ष 29 अगस्त को यानी 29 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। 29 अगस्त को क्यों? क्योंकि जो हमारे मेजर ध्यानचंद जी थे उनकी बर्थ एनिवर्सरी प्रत्येक वर्ष 29 अगस्त को सेलिब्रेट की जाती है। उसी की याद में नेशनल स्पोर्ट डे 29 अगस्त को मनाया जाता है। पहली बार आपका नेशनल स्पोर्ट डे कब मनाया गया था? 2012 में। तो आप इतना याद रखिएगा, नेशनल स्पोर्ट डे 29 अगस्त को मनाया जाता है। 29 अगस्त को ही जो आपके नेशनल स्पोर्ट अवार्ड होते हैं वो दिए जाते हैं, यानी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार। इस बार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कितने लोगों को दिया जा रहा है? तो 5 लोग इस बार सिलेक्ट किए गए हैं। रोहित शर्मा और कई सारे लोग हैं, वो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national GIS enabled land bank system को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो national GIS enabled land bank system को लॉन्च किया गया है पीयूष गोयल जी द्वारा। पीयूष गोयल जी हमारे कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं, साथ साथ ये रेलवे के मिनिस्टर हैं। लेकिन ये जो national GIS enabled land bank system है इसको कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। जो आपका national GIS enabled land bank system है, जीआईएस मतलब जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, ये जो बैंक सिस्टम है इसमें क्या होगा, ऑल ओवर स्टेट में जितने भी इंडस्ट्रियल लैंड होंगे उनको एक जगह पे उनकी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी, इसीलिए इसका नाम है national GIS enabled land bank system. यानी जितनी भी लैंड होगी उसको एक बैंक के फॉर्म में सारा डाटा कलेक्ट किया जाए, कर लिया जाएगा। तो हमारे पीयूष गोयल जी ने इसको लॉन्च कर दिया है। स्टार्टिंग में सिर्फ 6 स्टेट यानी 6 राज्यों के जो भी इंडस्ट्रियल लैंड हैं उनको इस बैंक सिस्टम में अपलोड कर दिया जाएगा डाटा। बाद में दिसंबर 2020 तक ऑल ओवर कंट्री के जितने भी इंडस्ट्रियल लैंड हैं उनका इस national GIS enabled land bank system में डाटा अपलोड कर दिया जाएगा। इसको डेवलप किसने किया है? तो IIS industrial information system द्वारा इसको डेवलप किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया की फर्स्ट मरीन एम्बुलेंस किस इंडियन स्टेट में लॉन्च की गई है? तो इंडिया की फर्स्ट मरीन एम्बुलेंस लॉन्च की गई है केरल में। देखिए मरीन एम्बुलेंस, इसका नाम है प्रतीक्षा, आप देख पा रहे हैं, पढ़ पा रहे होंगे। प्रतीक्षा नाम की ये मरीन एम्बुलेंस है, इंडिया की पहली मरीन एम्बुलेंस है जिसको केरल के तिरुवनंतपुरम में लॉन्च कर दिया गया है। इसको बनाया किसने है? तो कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। देखिए कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड 3 मरीन एम्बुलेंस बना रहा है। एक तो पहली आपकी हो गई प्रतीक्षा, 2 बाकी हैं, उनका नाम क्या है?
प्रत्याशा, क्या? प्रत्याशा और करुण्या, ये दो और मरीन एम्बुलेंस हैं, इनको भी बनाया जा रहा है। जो आपकी प्रतीक्षा मरीन एम्बुलेंस है, इसकी लागत आई है 6.08 करोड़, एक मरीन एम्बुलेंस की लागत आई है। जब तीनों मरीन एम्बुलेंस कंप्लीट हो जाएंगी तो टोटल, टोटल लागत कितनी आएगी? 18.24 करोड़। तो रिसेंटली जो प्रतीक्षा इंडिया की पहली मरीन एम्बुलेंस है उसको केरल के तिरुवनंतपुरम में लॉन्च कर दिया गया है। जो केरल के सीएम है पिनराई विजयन, उनके द्वारा इसको बनाया कहाँ गया है? तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा इसको बनाया गया है। टोटल 3 मरीन एम्बुलेंस बननी है, टोटल कॉस्ट आएगी 18.24 करोड़। केरल की बात करते हैं तो इस समय सीएम कौन है? पिनराई विजयन। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। देखिए केरल का साइलेंट वैली नेशनल पार्क और पेरियार टाइगर रिजर्व आप जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fifth Asia India business council meet को किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है? तो रिसेंटली पांचवी Asia India business council meeting जो कि वर्चुअल तरीके से हो रही थी, इसको इनॉग्रेट किया गया है पीयूष गोयल जी द्वारा। ये हैं पीयूष गोयल जी, इन्होंने ही पांचवी AIBC यानी एशिया इंडिया बिजनेस काउंसिल जो वर्चुअल मीटिंग हो रही थी उसको इनॉग्रेट किया है। इस बार की जो एशिया इंडिया बिजनेस काउंसिल थी उस दौरान डिस्कशन किया गया कि एशिया सॉरी आसियान और इंडिया के बीच में जो ट्रेड हो रहा है उसको जल्दी से जल्दी बढ़ाकर 300 बिलियन डॉलर करना है। कितना? 300 बिलियन डॉलर करना है। इस बार की जो ये मीटिंग रही आपकी Asia India business council meeting, इसका फोकस तीन सी, थ्री सीज पे रहा। वो क्या है? एक है कोऑपरेशन, दूसरा कोलैबोरेशन और चौथा है सॉरी तीसरा है कमिटमेंट। तो इस बार की मीटिंग के ये थ्री सी फोकस एरिया थे। आसियान के साथ ये बैठक हुई है तो आपको आसियान के विषय में पता होना चाहिए। Association of South East Asian Nation 1967 में स्थापना हुई थी। टोटल मेंबर कितने हैं? 10 मेंबर्स हैं। इसका हेडक्वार्टर जकार्ता में है और इंडिया इसका मेंबर नहीं है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ने किस कंट्री के साथ डिफेंस पॉलिसी डायलॉग यानी डीपीडी का फोर्टीन एडिशन होस्ट किया? तो चौदहवां एडिशन डिफेंस पॉलिसी डायलॉग का होस्ट किया गया है इंडिया और सिंगापुर के बीच में। आप देख पा रहे हैं इंडिया और सिंगापुर के बीच में recently fourteenth defence policy dialogue organise की गई, वर्चुअल तरीके से ऑर्गेनाइज की गई थी। इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया? जो हमारे डिफेंस सेक्रेटरी हैं अजय कुमार जी, उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया। और जो सिंगापुर के डिफेंस सेक्रेटरी हैं चांग हेंग नी, चांग हेन नी, उन्होंने इन, अपने सिंगापुर को रिप्रेजेंट किया। देखिए जितने भी बायलैटरल डिफेंस रिलेटेड इश्यूज थे उनका डिस्कशन किया गया है फोर्टीन्थ डिफेंस पॉलिसी डायलॉग में, जो कि इंडिया और सिंगापुर के बीच में हुआ। बात करते हैं सिंगापुर की, तो कैपिटल तो सिंगापुर सिटी है। करेंसी क्या है इसकी? Singaporean dollar. रिसेंटली यानी कुछ समय पहले ही इसके प्राइम मिनिस्टर सिंगापुर के कौन अपॉइंट हुए हैं? तो ली शेन लूंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल टीचर्स अवार्ड 2020 के लिए किसको सेलेक्ट किया गया है? तो नेशनल टीचर्स अवार्ड यानी राष्ट्रीय अध्यापक अवार्ड पुरस्कार, इसके लिए सेलेक्ट किया गया है हमारी सुधा पेनुली को।
देखिए ये हैं सुधा पेनुली जी, इन्हीं को इस बार के यानी 2020 के नेशनल टीचर्स अवार्ड के लिए सम्मानित किया गया है। नेशनल टीचर्स अवार्ड हर बार 5 सितंबर को मदन मोहन मालवीय, सॉरी, जो हमारे सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे, भारत के पहले उपराष्ट्रपति और सेकंड प्रेसिडेंट, उनकी याद में ये नेशनल टीचर्स अवार्ड दिए जाते हैं 5 सितंबर को। इस बार किसको सिलेक्ट किया गया है? तो इस बार सिलेक्ट किया गया है सुधा पेनुली जी को। सुधा पेनुली जी देहरादून में, देहरादून में एक एकलव्य मॉडल स्कूल है जो कि ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री का स्कूल होता है, वहां पर वाइस प्रिंसिपल हैं। तो इस बार सुधा पेनुली जी को नेशनल टीचर्स अवार्ड 2020 के लिए सिलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये फेमस पर्सनालिटीज हैं, इनका निधन हो गया। देखिए पुरुषोत्तम राय जी, ये बहुत जरूरी है, आप याद रखिएगा इनका नाम। पुरुषोत्तम राय जी कर्नाटक से बिलोंग करते थे, बेंगलुरु में इनका निधन हो गया। ये एथलेटिक के कोच थे। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि 29 अगस्त को यानी कल के दिन इनको द्रोणाचार्य पुरस्कार मिलना था, लेकिन उससे एक दिन पहले पुरुषोत्तम राय जी का निधन हो गया। तो सिर्फ द्रोणाचार्य अवार्ड मिलने से एक दिन पहले इनका निधन हो गया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। यहाँ पे देखिएगा, बेंगलुरु से बिलोंग करते हैं यानी कर्नाटक से, एथलेटिक्स के कोच थे पुरुषोत्तम राय जी, इनका निधन हो गया। दूसरे कौन है? एर्नोल्ड मायर स्पीलबर्ग। ये हैं एर्नोल्ड मायर स्पीलबर्ग, ये अमेरिका के इलेक्ट्रिकल और कंप्यूटर इंजीनियर थे। एर्नोल्ड मायर स्पीलबर्ग, इनका भी निधन हो गया। तो आप पुरुषोत्तम राय जी जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिंजो अबे रिसेंटली इन्होंने रिजाइन कर दिया है। आपको बताना है किस कंट्री के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर थे। तो शिंजो अबे जी जापान के अब तक के सबसे ज्यादा लंबे समय तक रहने वाले प्राइम मिनिस्टर थे। ये हैं शिंजो अबे जी, रिसेंटली इन्होंने रिजाइन कर दिया। इनके जो पेट में कुछ तकलीफ थी, आंतों में सूजन थी, तो अपना काम ये ढंग से नहीं कर पा रहे थे। और इंडिया जैसा तो है नहीं कि हम फ्री की सैलरी लेते रहें। तो रिसेंटली शिंजो अबे जी जो जापान के अब तक के सबसे ज़्यादा समय तक प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पर रहने वाले पर्सन थे शिंजो अबे जी, उन्होंने रिजाइन कर दिया। खास बात क्या है, शिंजो अबे जी जापान के यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर भी थे, तो इन्होंने रिजाइन कर दिया। दिसंबर 2012 से अभी तक प्राइम मिनिस्टर थे जापान के, अब रिजाइन कर दिया है। बात करते हैं जापान की, तो कैपिटल क्या है? टोक्यो, जहां पे ओलंपिक हो रहे हैं इस बार। करेंसी क्या है? येन। प्राइम मिनिस्टर कौन है? शिंजो अबे जी, जिन्होंने रिजाइन कर दिया है। जापान के एम्पेरर कौन है? नरोहितो, कुछ समय पहले ही अपॉइंट हुए हैं, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। जापान की संसद एग्जाम में पूछ ली जाती है, उसका नाम है डाइट, DIET। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनौती जो कि एक next generation startup challenge contest है, इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो चुनौती कॉन्टेस्ट को लॉन्च किया है हमारे minister of electronics and information technology Ravishankar Prasad ji ने। ये है रविशंकर प्रसाद जी, इन्होंने चुनौती जो कि next generation startup challenge contest है उसको लॉन्च कर दिया है। इसमें क्या होगा, टोटल नई जनरेशन के ऐसे 300 स्टार्टअप सेलेक्ट किए जाएंगे और बाद में उनको कुछ फंड भी प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो अपनी ग्रोथ कर सकें। तो इसके लिए 95.03 करोड़ फंड एलोकेट किया गया है चुनौती कॉन्टेस्ट के लिए। 300 स्टार्टअप सेलेक्ट किए जाएंगे नेक्स्ट जनरेशन के। तो आप देखिएगा रविशंकर प्रसाद जी द्वारा लॉन्च कर दिया गया, जो कि हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म द्वारा एक new health and wellness service launch की गई है? तो रिसेंटली अमेजॉन ने अमेजन हलो करके अमेजन हलो करके एक नई health and wellness service launch की है। इसमें क्या होगा, देखिए लोगों को डोर टू डोर जाकर ये health and wellness service provide की जाएगी, मेडिसिन फैसिलिटी होगी, डॉक्टर कंसल्टेशन होगा, सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। तो अमेजन हलो या फिर अमेजॉन हलो, ये अमेजन की एक नई हेल्थ एंड वेलनेस सर्विस है। अभी स्टार्टिंग में इसको कहाँ स्टार्ट किया गया है? सिर्फ अमेरिका में। देखिए जो ये ई मार्केट प्लेटफॉर्म द्वारा कई सारी सर्विसेज स्टार्ट की जा रही हैं, उनको इसी नाम से एग्जाम में पूछा जाएगा। जैसे इंडिया का फर्स्ट स्टार्टअप एक्सीलरेटेड प्रोग्राम किसने लॉन्च किया? फ्लिपकार्ट ने लॉन्च किया। उसका नाम क्या था? फ्लिपकार्ट लीप। अब आपसे एग्जाम में कभी ये नहीं पूछा जाएगा कि फ्लिपकार्ट लीप किसने लॉन्च किया, क्योंकि उसमें तो पहले ही नाम आ रहा है। उसी तरह से आपसे एग्जाम में ये भी नहीं पूछा जाएगा कि अमेजॉन हेलो किसने लॉन्च किया है। उसमें पूछा जाएगा एग्जाम में एक न्यू हेल्थ वेलनेस सर्विस किस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म द्वारा लॉन्च की गई है, आपको नाम बताना है। तो अमेजॉन ने रिसेंटली लॉन्च कर दी है। अमेजॉन की बात करें तो 1994 में स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और फाउंडर एंड सीईओ कौन है? वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन जेफ बेजोस इसके फाउंडर एंड सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट असिस्ट पोर्टल किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो स्मार्ट असिस्ट एक तरह का चैट बोट होगा जो कि आप लोगों की यानी कस्टमर्स की हेल्प करेगा। इसको लॉन्च किया गया है बजाज एलियांस। बजाज एलियांस की जो लाइफ इंश्योरेंस सर्विस है उस उन्होंने स्मार्ट असिस्ट पोर्टल लॉन्च कर दिया है। जितने भी कस्टमर्स होंगे बजाज एलियांस की लाइफ इंश्योरेंस से रिलेटेड जितनी भी पॉलिसी और प्रोडक्ट होंगे उनके विषय में स्मार्ट असिस्ट पोर्टल पर जानकारी मिल जाएगी। तो आप देखिएगा smart assist portal Bajaj Allianz द्वारा लॉन्च किया गया है, बजाज एलियांस लाइफ इंश्योरेंस द्वारा। तो ये भी कंफ्यूज मत होइएगा कि आप कहीं एग्जाम में ये पूछ लें कि बजाज एलियांस जनरल इंश्योरेंस या फिर लाइफ इंश्योरेंस, तो लाइफ इंश्योरेंस द्वारा स्मार्ट असिस्ट को लॉन्च किया गया है। जो बजाज एलियांस जनरल इंश्योरेंस है उसने डॉग्स के लिए एक इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च की है। क्या? पेट डॉग इंश्योरेंस पॉलिसी, ये Bajaj Allianz general insurance launch की है। तो आप ये भी नोट कर लीजिएगा। बजाज एलियांस लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। सीईओ कौन है? तरुण सूद, तरुण सूद जी इसके सीईओ हैं। बजाज के सारी कंपनीज का हेडक्वार्टर पुणे में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जनधन योजना ये किस वर्ष लॉन्च की गई थी? तो प्रधानमंत्री जनधन योजना लॉन्च की गई थी 2014 में। 28 यानी 28 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री जनधन योजना लॉन्च की गई थी। इसमें क्या था? सभी परिवारों का अकाउंट खोलना है। 10 वर्ष से ऊपर आयु के जितने भी मेंबर होंगे इंडिया में, अब उनका अकाउंट खोलने के लिए इसका टारगेट है। प्रधानमंत्री जनधन योजना के रिसेंटली 6 वर्ष कंप्लीट हो गए हैं, इसीलिए चर्चा में थी। पिछले 6 वर्षों में प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत टोटल 40 करोड़ 35 लाख यानी 40 करोड़ 35 लाख बैंक अकाउंट खोले जा चुके हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना, इसका मोटो क्या था? मेरा खाता भाग्य विधाता। जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस है, उसके द्वारा ये स्कीम रन की जा रही है। 28 अगस्त 2014 को लॉन्च की गई थी और अब इसके 6 वर्ष कंप्लीट हो गए हैं। तो आप याद रखिएगा 40 करोड़ से ऊपर अकाउंट खुल चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजीव सिंह जो कि आईओसीएल यानी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के फॉर्मर सीएमडी चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर रह चुके हैं। आपको बताना है रिसेंटली इनको किस कंपनी द्वारा प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। तो संजीव सिंह जी को रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने अपना नया प्रेसिडेंट बनाया है। जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का ऑयल टू केमिकल बिजनेस है, ये संजीव सिंह जी उसको हेड करेंगे। तो रिसेंटली रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने संजीव सिंह को प्रेसिडेंट बनाया है अपने ऑयल टू केमिकल बिजनेस के लिए। अभी तक आईओसीएल में ये चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर थे, यानी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड में। कुछ समय पहले इनका रिटायरमेंट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो उड़ान रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है, उड़े देश का आम नागरिक रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, इसके अंतर्गत सिविल एविएशन मिनिस्ट्री द्वारा और कितने नए रूट्स का अप्रूवल दिया गया है? तो रिसेंटली उड़ान स्कीम के तहत 78, 78 नए रूट्स का अप्रूवल दिया गया है। तो इन 78 यानी 78 अगर रूट्स को मिला लें तो अब तक उड़ान स्कीम के तहत टोटल 766 यानी सात सौ छाछठ रूट्स को अप्रूव किया जा चुका है। इससे क्या होगा, जो रिमोट, रिमोट एरियाज हैं हमारी कंट्री के, वहां पर फ्लाइट कनेक्टिविटी और ज़्यादा बेहतर होगी। उड़ान स्कीम कब लॉन्च की गई थी? पूरे देश का आम नागरिक अप्रैल 2017 में स्कीम लॉन्च की गई थी। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के तहत ये स्कीम चल रही है। मिनिस्टर कौन है? हरदीप पुरी। आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि उड़ान स्कीम में क्या है। देखिए 2500 का फिक्स पेयर है। अगर आप एक घंटे की कॉमर्शियल फ्लाइट लेते हैं जिसकी डिस्टेंस 500 किलोमीटर है, या फिर आप 30 मिनट के लिए हेलीकॉप्टर हायर करते हैं, तो 2500 ही आपको पे करना पड़ेगा। उड़ान एक रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेक्नोलॉजी सभा अवार्ड 2020 इंडियन एक्सप्रेस द्वारा किसको दिया गया है? तो रिसेंटली इंडियन एक्सप्रेस का टेक्नोलॉजी सभा अवार्ड दिया गया है तेलंगाना गवर्नमेंट को। देखिए बेहतर, बेटर टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंटेशन के लिए तेलंगाना गवर्नमेंट को इस बार का टेक्नोलॉजी सभा अवार्ड इंडियन एक्सप्रेस जो कि एक न्यूज़पेपर है उसके द्वारा दिया गया है। बी पोस्ट, तेलंगाना गवर्नमेंट ने बी पोस्ट करके एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया था, यानी ब्लॉकचेन बेस्ड सॉल्यूशन। ये तेलंगाना गवर्नमेंट द्वारा प्रोवाइड किया गया था। इसमें क्या था? ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करना था। इसी के लिए तेलंगाना गवर्नमेंट को इस बार के इंडियन एक्सप्रेस का टेक्नोलॉजी सभा अवार्ड दिया गया है। बात करते हैं तेलंगाना की। ये है मैप में तेलंगाना, कैपिटल क्या है? हैदराबाद। 2020 को तेलंगाना गवर्नमेंट ने यानी 2020 को year of the artificial intelligence घोषित किया है तेलंगाना गवर्नमेंट ने। उसके अलावा हैदराबाद में T S weather, T S weather नाम का मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया था तेलंगाना गवर्नमेंट ने। तेलंगाना के सीएम कौन है? के चंद्रशेखरन। गवर्नर कौन है? तमिलसाई सुंदरराजन। और इस बार का टेक्नोलॉजी सभा अवार्ड इंडियन एक्सप्रेस द्वारा तेलंगाना को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी में 500 विकेट लेने वाले वर्ल्ड के पहले बॉलर कौन बन गए हैं? तो टी ट्वेंटी मैचेस में अभी तक किसी ने भी 500 विकेट यानी 500 विकेट नहीं लिए थे। आपके ड्वेन ब्रावो ये हैं Dwayne Bravo ji. Dwayne Bravo T twenty matches में 500 विकेट लेने वाले वर्ल्ड के पहले बॉलर बन गए हैं। ये वेस्ट इंडीज के बॉलर हैं। रिसेंटली इन्होंने टी ट्वेंटी मैचेस में 500 विकेट कंप्लीट कर लिए हैं, आप देखिएगा। उसके अलावा ये दूसरी पिक किसकी है? ये पिक है हमारे प्रवीण तांबे जी, सीपीएल। ये है प्रवीण तांबे जी, मुंबई से बिलोंग करते हैं। सीपीएल में खेलने वाले यानी कैरेबियन प्रीमियर लीग जो कि वेस्ट इंडीज के आसपास ऑर्गेनाइज हो रही है, उसमें खेलने वाले ये प्रवीण तांबे जी फर्स्ट इंडियन बन गए हैं। तो आप देखिएगा प्रवीण तांबे फर्स्ट इंडियन है जो कैरेबियन प्रीमियर लीग में खेल रहे हैं। तो इन दोनों की पिक याद रखिएगा। ड्वेन ब्रावो 500 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले पहले बॉलर हो गए हैं और उसके अलावा प्रवीण तांबे जी फर्स्ट इंडियन हो गए हैं जो कैरेबियन प्रीमियर लीग में खेल रहे हैं। और कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था जेम्स एंडरसन 600 विकेट लेने वाले फर्स्ट फास्ट बॉलर हैं, आप याद रखिएगा, इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा राज्य की पुअर फैमिलीज के लिए 200 करोड़ का स्पेशल असिस्टेंस अनाउंस किया गया है? तो रिसेंटली ओडिशा गवर्नमेंट द्वारा कोविड नाइन्टीन क्राइसिस को देखते हुए जो भी राज्य में इनके गरीब परिवार रह रहे हैं उसके लिए 2 करोड़ का स्पेशल असिस्टेंस पैकेज अनाउंस किया गया है। इसमें क्या होगा, खाने की दिक्कतें हैं गरीब परिवारों को इस समय, उनकी जो है रोजी रोटी छीन चुकी है, यानी लाइवलीहुड छीन चुका है, तो उनकी लाइवलीहुड कंडीशन को बेहतर करने के लिए रिसेंटली ओडिशा गवर्नमेंट ने 200 करोड़ का स्पेशल पैकेज अनाउंस किया है। आप देखिएगा। बात करते हैं ओडिशा की, तो ये है मैप में ओडिशा। दो दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था J S W, J S W steel ने ओडिशा में अगले 10 वर्ष में 1 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने की घोषणा की है। उसके अलावा ओडिशा का लिंगराज मंदिर बहुत फेमस है इस समय, भुवनेश्वर में है, भगवान शिव को समर्पित है ये मंदिर, इसका रेनोवेशन हो रहा है इसलिए चर्चा में है। सीएम कौन है ओडिशा के? नवीन पटनायक जी। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं। और आप याद रखिएगा इंडिया की और एशिया की largest salt water lake Odisha में ही है, उसका नाम क्या है? चिल्का लेक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी जी का गोल्ड रिम्ड स्पेक्टिकल यानी कि, अ, सोने की परत चढ़ा हुआ एक चश्मा, वो रिसेंटली ऑक्शन हुआ था उसका, आपको बताना है कितने में उसकी नीलामी हुई। तो महात्मा गांधी जी के इस चश्मे की नीलामी हुई 2.55 करोड़ में। रिसेंटली यूके में, यूके में महात्मा गांधी जी के चश्मे की नीलामी ऑर्गेनाइज की गई। इस दौरान एक अमेरिकन पर्सन है जिसने ये चश्मा खरीदा है 2.55 करोड़ रुपीस में। अगर इसको पाउंड में चेंज करें तो टू लाख सिक्सटी थाउजेंड, कितना, दो लाख साठ हजार पाउंड में इसकी नीलामी हुई है। उस अमेरिकी पर्सन का नाम अभी तक हाईलाइट नहीं हुआ है, लेकिन ये चश्मा बिक गया है, यानी कि नीलामी हो गई है 2.55 करोड़ में। तो यूके में ऑर्गेनाइज हुई थी। यूके के पीएम कौन है? Boris Johnson. ये है पिछली वीडियो के क्वेश्चन और ये है आज की वीडियो से क्वेश्चन। आई होप कि आप इनका जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।